Good day to all of you. इस भाग में आप सभी ने जैसे देखा होगा या समझा होगा कि आप सभी ने कुछ ऐसे प्रश्न पूछे जा रहे होंगे जिन्हें आपको इस भाग में नहीं पढ़ाया गया है, पर उसके प्रश्न के साथ आंसर को ज़रूर बताया जा रहा होगा, क्योंकि आप सभी स्प्रेडशीट के एडवांस भाग को सीख रहे हैं। इसमें आपको उन विकल्पों को दिया जाएगा जिन्हें आपने स्प्रेडशीट के पहले भाग में सीखा था। आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। क्या आप बता सकते हैं किसी मंथ के दिन को जानना हो तो कैसे निकालेंगे? मंथ के दिन जानने के लिए आप equal to day in month formula का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं अगर मुझे कुछ स्टूडेंट के रिजल्ट को जानना है कि कौन से स्टूडेंट फेल है या कौन सा स्टूडेंट पास है तो किस फॉर्मूला का उपयोग करेंगे? इसके लिए आप सभी इफ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे, जैसे कि equal to if test value semicolon then value otherwise. इस प्रकार से आप पास और फेल का रिजल्ट निकाल सकते हैं। पूरे साल में कितने वीक होते हैं ये जानने के लिए किस फॉर्मूला का उपयोग करेंगे? पूरे साल के वीक को जानने के लिए वीक्स इन ईयर फॉर्मूला का उपयोग करेंगे, जैसे कि equal to weeks in year date. इस प्रकार से आप वीक्स को निकाल सकते हैं। कंपेयर डॉक्यूमेंट और चेंज विकल्प में क्या डिफरेंस होता है? कंपेयर डॉक्यूमेंट के द्वारा आप अपने करंट डॉक्यूमेंट के साथ दूसरे डॉक्यूमेंट के साथ उसे कंपेयर कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो उसे एक्सेप्ट और रिजेक्ट के अनुसार कर सकते हैं। चेंज विकल्प की मदद से आप अपने किसी भी डॉक्यूमेंट में हो रही गतिविधियों को रिकॉर्ड कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपने क्या-क्या चेंज किया है। अगर आप चाहते हैं कि वो चेंजेस आपके डॉक्यूमेंट में ना हो तो आप उसे रिजेक्ट और एक्सेप्ट ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं पेस्ट और पेस्ट स्पेशल में क्या अंतर होता है? पेस्ट के द्वारा आप किसी भी टेक्स्ट ऑब्जेक्ट सेल को कॉपी अथवा कॉपी कर सकते हैं, उसी प्रकार दूसरी जगह पर उसे रख सकते हैं। अगर आप पेस्ट स्पेशल के द्वारा आप पेस्ट करने के समय कमांड दे सकते हैं कि किस प्रकार से अपने डेटा को पेस्ट कराना है। जैसे कि आप सिर्फ अगर टेक्स्ट को पेस्ट करना चाहते हैं तो सिर्फ आप टेक्स्ट को पेस्ट कर सकते हैं। इसी प्रकार से आप ऑब्जेक्ट, रो, कॉलम इत्यादि को पेस्ट स्पेशल की मदद से पेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको करंट डॉक्यूमेंट के डिटेल्स को जानना है तो आप उसे कैसे निकालेंगे?
डिटेल जानने के लिए आप फ़ाइल मेन्यू के प्रॉपर्टीज़ विकल्प के द्वारा आप अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट की डिटेल्स को देख सकते हैं अथवा जान सकते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और बताए गए किसी भी एक तरीके से स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट को ओपन करें। आइए अब जानते हैं कि आज क्या सीखेंगे। आज आप व्यू और इंसर्ट मेन्यू के बचे हुए विकल्पों के बारे में सीखेंगे, जैसे कि data source, navigator, link, external data, name, comments, picture, movie and sound, object, floating frame के बारे में सीखेंगे। और इसके बाद में आप कुछ फॉर्मूलाओं के बारे में सीखेंगे। अब आप सभी सामने दिए गए डेटा को देखकर अपने स्प्रेडशीट की किसी भी सीट पे टाइप करें। आगे बढ़ने से पहले आइए वीडियो के द्वारा देखकर रिव्यू कर लेते हैं कि व्यू ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं। आइए वीडियो की मदद से व्यू मेन्यू का रिवीजन करते हैं कि व्यू मेन्यू के अंदर क्या-क्या सीखा था। सबसे पहले आप देखते हैं हमने यहाँ पे कुछ डेटा को टाइप किया हुआ है। हमारे सीट वन है, हमने इस पे एक डेटा टाइप किया हुआ है। हमें व्यू मेन्यू का रिवीजन करना है। इसके लिए हम सबसे पहले व्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे। हमने व्यू मेन्यू पे क्लिक किया। सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे नॉर्मल का आता है, उसके बाद पेज ब्रेक प्रीव्यू। जब आप पेज ब्रेक प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, जहाँ तक आपने डेटा को टाइप किया है ये आपको सिर्फ वहीं तक आपको दिखाएगा और बाकी के जितने भी एम्प्टी सेल है उसको यहाँ पे शो नहीं करेगा। जिस सेल के अंदर आपने काम किया है सिर्फ उसी सेल को यहाँ पे दिखाएगा। आप इसको पेज प्रीव्यू में भी देख सकते हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। पेज प्रीव्यू के अंदर भी वही डेटा दिखाई दे रहा है जो हमने, जिस पे हमने काम किया है। यहाँ से पेज प्रीव्यू क्लोज कर दें। अगर इसको आपको नॉर्मल मोड में लाना है, इसके लिए फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे। व्यू मेन्यू पे क्लिक करने के बाद नॉर्मल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, जैसे हमने नॉर्मल ऑप्शन को सिलेक्ट किया, ये पहले जैसे आ गया। फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें। अगला option tool bar tool bar का है। इसके अंदर आप उन टूल्स को हाइड और शो कर सकते हैं जिनको आपको जरूरत है। यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं जिन जिन पे राइट टिक लग रहा है वो टू टूल यहाँ पे शो हो रहा है। हमने ड्राइंग टूल बार को सेलेक्ट किया उसे, तो आप देख सकते हैं जो यहाँ पे है ड्राइंग टूल बार वो यहाँ से हट गया। हमने व्यू पे क्लिक किया, स्टेटस बार को भी क्लिक किया, तो आप देख सकते हैं यहाँ से शीट से जो स्प्रेडशीट है वहाँ पे स्टेटस बार भी वहाँ से हाइड हो गया। अब हमें फॉर्मूला बार को हटाना है। व्यू पे क्लिक करेंगे, फॉर्मूला बार पे क्लिक करेंगे। अब देखते हैं यहाँ से फॉर्मूला बार भी हाइड हो गया यहाँ पे।
फिर से व्यू पे क्लिक करेंगे, टूल बार पे जाएँगे। अगर आपको फॉर्मेटिंग हटाना है फॉर्मेटिंग टूल बार को, तो आप फॉर्मेटिंग टूल बार को भी यहाँ से हटा सकते हैं। अगर आप फॉर्मेटिंग टूल बार की मदद से कस्टमाइज करना चाहते हैं कुछ, तो आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने टूल बार पे क्लिक किया, कस्टमाइज का ऑप्शन है। अगर आपको स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर या किसी भी टूल बार के अंदर आपको कस्टमाइज करना है तो आप उसे यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। हमने यहाँ पे can't undo can't redo option को यहाँ से अनसेलेक्ट किया, ओके पे क्लिक किया। तो आप देख सकते हैं जो स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर है, जो अंडू रीडू का ऑप्शन है वो भी यहाँ से हाइड हो गया। तो हमने इसको यहाँ से कस्टमाइज भी किया। फिर से हमने क्लिक किया व्यू मेन्यू पे, टूल बार पे क्लिक किया। अगर आपको स्टैंडर्ड टूल बार हटाना है तो आप यहाँ से हटा सकते हैं। अगर ड्राइंग लाना है, हमने ड्राइंग पे क्लिक किया तो ड्राइंग टूल बार आप देख सकते हैं नीचे पेज के बॉटम में वो आ गया। फॉर्मूला बार को लाना है, व्यू पे क्लिक करें, फॉर्मूला बार पे क्लिक कर दें तो यहाँ से फॉर्मूला बार भी आ जाएगा। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से व्यू पे क्लिक करेंगे, टूल बार पे जाएँगे, फॉर्मेटिंग को वापस लाना है, फॉर्मेटिंग पे क्लिक करेंगे तो अभी आप देखते हैं ही है, लेकिन जैसे ही आप स्टैंडर्ड टूल बार को एडजस्ट करेंगे तो जो फॉर्मेटिंग बार है वो यहाँ पे आ गया। व्यू मेन्यू पे क्लिक करें, अगर स्टेटस बार को लाना है तो स्टेटस बार ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें तो स्टेटस बार यहाँ से फिर से आ जाएगा। व्यू मेन्यू पे क्लिक करें फिर से, अगला ऑप्शन कॉलम रो हेडर है, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो कॉलम और रो था वो यहाँ से हाइड हो गया है। आप देख सकते हैं जो serial number one two three आ रहा था वो नहीं आ रहा है यहाँ पे, और जो कॉलम में ए बी रो में जो ए बी सी था वो वो भी यहाँ पे नहीं आ रहा है। यहाँ से नंबर और जो कॉलम का वो ए बी सी था वो भी यहाँ से हट गया। आप पेज प्रीव्यू में भी देख सकते हैं, वो ऑप्शन आपको दिखाई नहीं देंगे यहाँ पे। क्लोज प्रीव्यू करें यहाँ से। अगर आपको फिर से हेडर और कॉलम रो हेडर को लाना है, फिर से इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। अब आप देख सकते हैं जो serial number one two three यहाँ पे आ गया है, और यहाँ पे जो ए बी सी जो कॉलम है वो कॉलम भी यहाँ पे आ चुके हैं। तो इस प्रकार से आप रो कॉलम हेडर की मदद से इनको आप हाइड और शो कर सकते हैं। फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें। अगला ऑप्शन व्यू हाईलाइटिंग का है, वैल्यू हाईलाइटिंग का है। जब वैल्यू हाईलाइटिंग पे करेंगे, जो जितने भी आपके सीट हैं, जहाँ पे भी जितने वैल्यू हैं उनको हाईलाइट करके दिखाएगा, टेक्स्ट को हाईलाइट नहीं करेगा, ये सिर्फ नंबर्स को हाईलाइट करेगा। तो आप व्यू हाईलाइटिंग की मदद से अपने सीट पे वैल्यू को हाईलाइट करके देख सकते हैं। इसको हटाने के लिए फिर से व्यू पे क्लिक करें, वैल्यू हाईलाइट पे क्लिक कर दें, तो ये पहले जैसे आ जाएगा। फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें, डेटा सोर्स का ऑप्शन है, जब आपकी सीट पे कभी इस तरीके का बॉक्स बना हुआ आ जाए, उसे अगर आप हटाना चाहते हैं या उसके अंदर जो आपने पहले से डेटा कुछ बनाया हुआ है उसको अगर आप इंसर्ट करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके साथ में आप देख सकते हैं ये गैलरी का ऑप्शन भी हाईलाइट हो गया, जैसे इस पर क्लिक किया। आप यहाँ से डेटा सोर्स के ऑप्शन को हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। इसको वापस हाइड करने के लिए फिर से व्यू पे क्लिक करें और डेटा सोर्स पे क्लिक कर दें और गैलरी को हाइड करने के लिए इस बटन पे क्लिक कर दें। तो इस प्रकार से इसको आप हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। अगला ऑप्शन व्यू मेन्यू पे, व्यू मेन्यू पे फिर से क्लिक करें, नेविगेटर को सिलेक्ट कर लें। नेविगेटर में आप देख सकते हैं, जैसे कि आपको पता है नेविगेटर से कि इसके अंदर आपने जितने भी डेट टेबल या पिक्चर इंसर्ट किया है आप उनको देख सकते हैं। आप सेल को जान सकते हैं कि आप किस सेल पे करंट काम कर रहे हैं, उस सेल की पोजीशन को बताता है। आप इन सारी चीज़ों को नेविगेटर की मदद से आप चेक कर सकते हैं। जो भी आप सेल सेलेक्ट करेंगे उस सेल की पोजीशन यहाँ पे आपको दिखाएगा, रो कौन सी है, कॉलम कौन सी है। अगर ऑप्शन को आप हाइड करना चाहते हैं इस ऑप्शन को हाइड कर सकते हैं यहाँ से। अगर आपको सिर्फ सीट दिखाना है तो सीट ऑप्शन को यहाँ पे हाइड कर सकते हैं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको सारे ऑप्शन को अगर आपको सारे ऑप्शन को हाईलाइट करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, सारे ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा। अगर किसी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करके इस पर क्लिक कर देंगे सिर्फ वही ऑप्शन हाईलाइट होगा। बाकी का ऑप्शन अगर सबको हाइड करना है तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसे हाइड कर सकते हैं। अगर लिंक के कोई लिंक अगर हाइपर लिंक लगा है, अगर उसको देखना चाहते हैं या अलग से कोई इंसर्ट लिंक करना चाहते हैं, कोई लिंक को इंसर्ट करना चाहते हैं, आप यहाँ से कर सकते हैं। नेविगेटर की मदद से आप जो आपकी सीट है, आप सीट पे क्या क्या कार्य किए हैं आप उसको देख सकते हैं। ग्राफिक या चित्र या हाइपरलिंक उनको आप देख सकते हैं। फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें। अगला ऑप्शन साइड बार का है। साइड बार की मदद से आप जो आपके राइट साइड में जो टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग जो साइड बार है उसे आप हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। जैसे हमने साइड बार पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो साइड बार है वो हाइड हो चुका है यहाँ से। इसको अगर आपको फिर से लाना है, लाने के लिए फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे, साइड बार पे सेलेक्ट करें, ये फिर से वापस आ जाएगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें। अगला ऑप्शन फुल स्क्रीन का है। अगर आपको अपनी सीट को फुल स्क्रीन में देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से फुल स्क्रीन कर सकते हैं या फिर control shift J shortcut command के द्वारा भी इसे आप फुल स्क्रीन कर सकते हैं। अगर फुल स्क्रीन से बाहर आना है तो फुल स्क्रीन पे क्लिक कर दें तो आप उससे बाहर आ सकते हैं। फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें। अगला ऑप्शन जूम का है। जूम की मदद से आप अपने पेज की साइज को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको जितने परसेंट भी जूम चाहिए, पेज के साइज़ को कम ज़्यादा करना है तो आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे हमने वेरिएबल पे क्लिक किया, यहाँ से हम इसके साइज़ को कर सकते हैं। अगर हंड्रेड परसेंट करना है तो डायरेक्ट हंड्रेड परसेंट पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर दें। तो इस प्रकार से आप पेज को आप एडजस्ट कर सकते हैं। इस प्रकार से हमने व्यू मेन्यू के द्वारा इन सभी ऑप्शन को कार्य कर सकते हैं, इन ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। आइए अब इंसर्ट मेन्यू के बचे हुए ऑप्शंस के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं लिंक टू एक्सटर्नल विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? लिंक टू एक्सटर्नल विकल्प की मदद से आप किसी भी सीट में डिफाइन की गई रेंज को उस सीट पर इंसर्ट कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर समझते हैं इस विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं लिंक डेटा एक्सटर्नल का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सबसे पहले देख सकते हैं हमारे, हमने यहाँ पे सीट वन में कुछ डेटा को टाइप किया है। तो हम इसको पहले सेलेक्ट करके इसको जो भी डेटा है इसको हम डिफाइन कर देंगे। डिफाइन करने के लिए हम इसको सेलेक्ट किया पूरे डेटा को, इंसर्ट मेन्यू पे गए, नेम ऑप्शन पे गए और डिफाइन पे हमने क्लिक कर दिया। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं हमने इस डिफाइन पे क्लिक किया। जिस नेम से भी आप इस डेट को आप, इस डेटा को आप डिफाइन करना चाहते हैं वो नेम यहाँ पे टाइप करें। हमने यहाँ पे कंप्यूटर टाइप किया। कंप्यूटर टाइप करने के बाद हमें इसे लिस्ट के अंदर ऐड करना है तो ऐड पे क्लिक कर देंगे। हमने यहाँ पे कंप्यूटर वन टाइप किया। उसके बाद हम ऐड पे क्लिक करेंगे तो ये लिस्ट के अंदर आ जाएगा, फिर ओके पे क्लिक कर देंगे। अब हम चाहते हैं लिंक डेटा एक्सटर्नल के थ्रू, एक लिंक के थ्रू जो हमने इस डेटा को कॉपी किया है, जो हमने डिफाइन किया है, हम इसे दूसरी जगह पे पेस्ट करना चाहते हैं, उसका हम उपयोग करना चाहते हैं उस डेटा को। तो इसके लिए हम इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, लिंक टू एक्सटर्नल डेटा जो ऑप्शन है यहाँ पे उसको सेलेक्ट करेंगे। अभी यहाँ पे पूछेगा सबसे पहले जो फाइल, जिस फाइल के अंदर आप काम कर रहे थे उस फाइल के अंदर हमने डिफाइन किया था। तो यहाँ पे फाइल नेम जो अनटाइटल है हमने इसे अनटाइटल नाम से सेव किया था। तो अनटाइटल फाइल को हमने सेव किया था। तो लिस्ट के अंदर जितने भी पहले से डिफाइन किए गए हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। हमने कंप्यूटर वन के नाम से बनाया था तो वो अभी यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। इसके लिए हमें एक बार फाइल को क्लोज करना होगा। फाइल को क्लोज करके जब हम दोबारा फाइल को ओपन करेंगे तो वो उसमें अपडेट हो जाएगा जो भी हमने नाम से डिफाइन किया था। हमने फाइल को क्लोज किया और फिर से फाइल को हमने ओपन कर लिया। सीट वन पे डेटा है, हमें सीट टू पे सेम डेटा चाहिए। इसके लिए इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, लिंक टू एक्सटर्नल। पहले यूआरएल एक्सटर्नल डेटा जो सोर्स है, जो फ़ाइल है, पहले उस फ़ाइल को हम सेलेक्ट करेंगे। हमारी फ़ाइल है, हमने फ़ाइल को सेलेक्ट किया। फिर जो रेंज है जो हमने डिफाइन किया था उस रेंज को हम ढूंढेंगे। हमने कंप्यूटर वन के नाम से एक रेंज बनाया था, तो हमने यहाँ पे कंप्यूटर वन को सेलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं जो सीट वन पे जो डेटा था वो डेटा यहाँ पे भी आ गया। तो इस प्रकार से आप लिंक टू एक्सटर्नल डेटा की मदद से आप किसी भी डेटा को आप डिफाइन करके उसे आप दूसरी जगह पे लिंक के थ्रू से ऐड कर सकते हैं, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं नेम्स विकल्प क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? नेम विकल्प के द्वारा आप अपने स्प्रेडशीट डॉक्यूमेंट के अलग-अलग सेक्शन के नेम को डिफाइन कर सकते हैं। इसके द्वारा आप अपने सिलेक्टेड सेल को नेम में भी बना सकते हैं और उसके बाद आप उस सेल को, डेटा को आप उस नाम से अपनी सीट पर इंसर्ट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं इस विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से नेम विकल्प के बारे में सीखते हैं। नेम विकल्प से क्या होता है। सबसे पहले हमने सीट वन को सिलेक्ट किया। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ डेटा पहले से टाइप है। हमने इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक किया और डिफाइन, पहला ऑप्शन डिफाइन का है। अगर आप किसी सेल को किसी नाम के साथ आप डिफाइन करना चाहते हैं या पूरे डेटा को आप किसी नेम के साथ देना चाहते हैं तो आप वहां से डिफाइन कर सकते हैं। जैसे हमने पहले रो को हमने सेलेक्ट किया, उसे हम किसी नेम के साथ डिफाइन करना चाहते हैं। नेम पे गए हम, इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करके नेम ऑप्शन को सिलेक्ट किया, डिफाइन नेम पे हमने क्लिक कर दिया। तो आपको जिस नेम से भी आप देना चाहते हैं आप उस नेम को यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। हमने यहाँ पे सी एस वन यहाँ पे देख सकते हैं इनवैलिड आया क्योंकि हमने यहाँ पे न्यूमेरिक यूज किया है। तो आपको न्यूमेरिक यूज नहीं करना, सिर्फ आपको टेक्स्ट लिखना है। तो हमने यहाँ पे सी एस ऐड पे क्लिक किया और फिर ओके पे क्लिक किया। अगर आपको इसे इंसर्ट करना चाहते हैं, जो आपने इसे रेंज को आपने नाम को दिया है, नेम पे जाएंगे, इंसर्ट पे क्लिक करेंगे। इंसर्ट नेम में जो भी आपने नेम किया है तो उसका एक फॉर्मूला बन के यहाँ पे आ जाएगा, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ वैल्यू यहाँ पे इस प्रकार से आप इसको यूज कर सकते हैं। नेम की मदद से आप उस किसी भी सेल या जो भी कॉलम या रो है उसको आप डिफाइन करके उसका नेम आप कोई भी नेम दे सकते हैं।
क्रिएट की मदद से आप जो भी डेटा है, आप उस डेटा को एक अलग अलग नेम के साथ जो भी जितने भी डेटा है उसकी वैल्यू को आप डिफाइन कर सकते हैं और फिर उसको आप इंसर्ट कर सकते हैं किसी दूसरी जगह पे। हमने यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक किया और फिर नेम और क्रिएट नेम पे क्लिक किया। टॉप रो हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और लेफ्ट कॉलम यहाँ पे इनवैलिड सिलेक्शन इसलिए दिखा रहा है क्योंकि हमने इस डेटा को सेलेक्ट नहीं किया था। तो हम इस पूरे डेटा को सेलेक्ट करेंगे। डेटा को सेलेक्ट करने के बाद इंसर्ट पे जाएँगे, नेम पे क्लिक करेंगे, क्रिएट पे क्लिक करेंगे। आपको जो जो वैल्यू चाहिए टॉप टू कॉलम या लेफ्ट कॉलम उसको आप सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर ऑलरेडी पहले से बने हुए इसलिए इसको रिप्लेस करने के पूछ रहे हैं, तो हम इन सबको रिप्लेस कर देंगे जिसे भी आप रिप्लेस करना चाहते हैं। ये सारी वैल्यू जो नेम है इनके नेम के साथ ही अलग से लिस्ट के अंदर डिफाइन हो जाएगा। जो भी इसके अंदर वैल्यू है वो वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा। हमने सबको रिप्लेस किया। फिर हम अगले सीट पे गए, सीट थर्ड को हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पे इंसर्ट पे गए, नेम पे गए, फिर इंसर्ट पे को सिलेक्ट कर लिया। तो आप देख सकते हो लिस्ट के अंदर जितने भी नेम थे वो सारे नेम यहाँ पर आपको शो हो रहे हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इनमें से इनकी वैल्यू को आप काउंट करना चाहते हैं कि उसके आगे की क्या वैल्यू थी, तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे कृतिका को सिलेक्ट किया, ओके पे क्लिक किया। अब यहाँ पे इक्वल टू कृतिका आ रहा है। जब उसको हमने एंटर बटन प्रेस किया तो जो उसके साथ में जो रेफरेंस वैल्यू था वो यहाँ पे आ गया। आप देख सकते हैं जो सैलरी का था उसके सैलरी का भी यहाँ पे आ गया, जो लोकेशन का था वो लोकेशन का भी यहाँ पे आ गया। क्योंकि हमने इसको क्रिएट किया था पहले, क्रिएट करके हमने उसको एक डिफाइन किया था, और डिफाइन करने के बाद जब हमने इंसर्ट किया किसी भी नेम को हम इंसर्ट करेंगे तो जो उसके साथ साथ में जो भी वैल्यू था वो वैल्यू उसके साथ में यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से सीट वन पे जाएं, जो आपके पास डेटा उस पूरे डेटा को सेलेक्ट करें, इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें, इंसर्ट पे जाएं। अगला ऑप्शन लेबल का है। लेबल के द्वारा आप जो भी आपके पास डेटा है उसे रो और कॉलम वाइज उसे हाईलाइट कर सकते हैं, उसका लेबल, उसे लेबल बना सकते हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने कॉलम रो लेबल को सेलेक्ट किया, ऐड पे क्लिक किया, तो जो ये कॉलम वाइज है ये यहाँ पे एक उसका अलग से एक सीट में बन के आ जाएगा, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। नेम पे गए हम, लेबल पे गए, हमने लेवल पे क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसको भी हमने सेलेक्ट किया था, आप उसको यहाँ पे देख सकते हैं। रो और कॉलम की वैल्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रो के अंदर कौन सी वैल्यू थी और कॉलम के अंदर कौन सी वैल्यू थी। इस प्रकार से आप नेम विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। नेम विकल्प की मदद से किसी भी सेल को आप डिफाइन कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं कमेंट विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? कमेंट के द्वारा आप अपने स्प्रेडशीट के सेल के बारे में कोई भी कमेंट अथवा अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। ये कमेंट आपके स्प्रेडशीट के पेज मार्जिन में देख सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं इसका उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर कमेंट के बारे में सीखते हैं कि कमेंट से क्या होता है। जैसे कि आप जानते हैं, कमेंट के द्वारा आप किसी भी सेल में कमेंट लगा सकते हैं, उसके बारे में कुछ आप लिख सकते हैं, उसके बारे में कोई नोट्स लिख सकते हैं। हमने यहाँ पे एक सेल, हमने यहाँ पे रो को सेलेक्ट किया, फिर हमने कॉलम इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक किया और कमेंट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लिया। तो यहाँ पर देख, देख सकते हैं जो लास्ट वाला सेल है उसके साथ में एक बॉक्स बन के आ गया। तो हम यहाँ पे उसके बारे में कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ भी आपको प्रतिक्रिया देने, नोट्स देने हैं तो आप उसके बारे में यहाँ पे लिख सकते हैं। तो आप यहाँ पे कैसे पता चलेगा कि इसके अंदर कमेंट लगा है, तो आप यहाँ पे देखते हो सेल के ऊपर यहाँ पे रेड कलर से आपको दिखाया जाएगा। इससे ये पता चलेगा इसके अंदर कमेंट लगा हुआ है। अगर आप इसे दिखाना चाहते हैं उसको राइट क्लिक करें और शो कमेंट पे क्लिक कर दें, तो जो भी आपने उसके अंदर कमेंट दिया है तो वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इसी प्रकार से हमने एक और सेल को सिलेक्ट किया, इंसर्ट पे क्लिक किया और कमेंट पे क्लिक किया, तो आप जैसे यहाँ पे कमेंट बॉक्स आ गया। आप इसके रिगार्डिंग में जो भी आप टेक्स्ट लिखना चाहते हैं या सेल के बारे में आप जो भी जानकारी देना चाहते हैं या नोट बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे उसके बारे में लिख सकते हैं। हमने एग्जाम्पल हमने यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे कंप्यूटर लिखा, Computer Shiksha टाइप किया, फिर बाहर क्लिक कर देंगे। जैसे आप बाहर क्लिक करेंगे तो उस सेल के जो टॉप पे होगा वहाँ पे रेड कलर से बना हुआ आएगा। इसका मतलब सेल के ऊपर कुछ कमेंट लगा है, कुछ हमने यहाँ पे नोट लिखा है। उसको देखने के लिए राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद शो कमेंट पे क्लिक करेंगे तो जितने भी कमेंट्स आप लगाएँ जिस जिस सेल पे वो आपको दिखाई देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से आप इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, कमेंट पे क्लिक करेंगे, बॉक्स आ जाएगा, आप उसको एडिट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे सी एस लिख दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप उस पर फिर से राइट क्लिक करें, यहाँ से इंसर्ट कमेंट, डिलीट कमेंट का ऑप्शन है। अगर डिलीट करना चाहते हैं यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इस पर राइट क्लिक किया, फिर डिलीट कमेंट पे क्लिक कर दिया। तो इस प्रकार से आप कमेंट की मदद से किसी भी सेल के ऊपर कोई आप कमेंट लिख सकते हैं, कोई भी प्रतिक्रिया दे सकते हैं।
अब आप picture, movie and sound, object और चार्ट के बारे में सीखेंगे। जैसे कि आपने इसके बारे में राइटर और इम्प्रेस के भाग में इनके बारे में सीख चुके हैं, इसीलिए आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं और इनका रिव्यू करते हैं कि स्प्रेडशीट में इन ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं इंसर्ट मेन्यू के picture, chart, object, movie, sound option का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सबसे पहला ऑप्शन पिक्चर ऑप्शन को सेलेक्ट करें, फ्रॉम फ़ाइल पे जाएँ। यहाँ पे एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से किसी भी किसी भी प्रकार के पिक्चर को इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आपको अपनी सीट के ऊपर स्प्रेडशीट के अंदर अगर आपको कोई ड्राइंग बनानी है, कोई ड्राइंग को इंसर्ट करना है, तो आप यहाँ से पिक्चर को आप इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे एक पिक्चर को इंसर्ट किया। अगर आप इसके साइज़ को कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसके साइज़ को कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमने इसके साइज़ को रिसाइज किया, अरेंज किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। आप इसको ड्रैग करके कहीं पे भी रख सकते हैं, जहाँ पे भी आप रखना चाहते हैं उसे आप रख सकते हैं। अगला ऑप्शन इंसर्ट मेन्यू पे फिर से क्लिक करें। मूवी एंड साउंड का है। जैसे कि आप जानते हैं मूवी एंड साउंड की मदद से कोई भी मल्टीमीडिया चीज़, जैसे कि अगर आपको सॉन्ग या फिर मूवी या वीडियो इंसर्ट करना है तो आप इंसर्ट कर सकते हैं। मूवी एंड साउंड पे हमने क्लिक किया, बॉक्स आ गया। जहाँ पे भी आपके वीडियोस हैं या कोई भी मल्टीमीडिया है वहाँ से सेलेक्ट कर लें, ओपन पे क्लिक कर दें। जो भी मल्टीमीडिया आपका है वो यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा। जो आपकी सीट है स्प्रेडशीट, उस पर जहाँ पे भी आपका पॉइंटर है वहाँ पे आपका ये मल्टीमीडिया आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एक वीडियो को यहाँ पे इंसर्ट किया। आप इसको भी ड्रैग करके कहीं पे भी रख सकते हैं या इसके साइज को आप कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जो ग्रीन कलर के डॉट्स बने हुए हैं उससे आप इसके साइज को कम ज़्यादा कर सकते हैं। जब ये सेलेक्ट होगा तो इसको आप ड्रैग करके कहीं पे भी रख सकते हैं।
यहाँ पर आप देखते हैं हमने सीट टू को सिलेक्ट किया, यहाँ पे कुछ डेटा है, हमने इसको डिलीट किया क्योंकि अब हम चार्ट ऑप्शन का उपयोग करेंगे। यहाँ पे बॉर्डर लगा हुआ है तो हमने इसको सिलेक्ट करके बॉर्डर भी यहाँ से रिमूव कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सीट वन पे कुछ जो डेटा है उस डेटा को हम कुछ कॉपी कर लेंगे। हमने यहाँ पे दो कॉलम को सिलेक्ट किया, डिपार्टमेंट और सैलरी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट किया और हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया सीट टू पे, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। तो यहाँ पर दो कॉलम है, एक डिपार्टमेंट का और एक सैलरी का। अब जो आपको है इसको चार्ट के रूप में दिखाना है, चार्ट में से ग्राफिक के द्वारा आपको शो करना चाहते हैं कि डिपार्टमेंट का रेंज अलग है, सैलरी का रेंज अलग है, तो इसके लिए हम चार्ट ऑप्शन का उपयोग करेंगे। इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करने के बाद चार्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करें। इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें, चार्ट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे ही आप चार्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चार्ट के जो टाइप है वो बन के यहाँ पे आ जाएँगे। सबसे पहले यहाँ पे चार्ट टाइप दिया हुआ है, इसमें से आप जिस तरीके के भी आपको चार्ट चाहिए, मान लीजिए आपको कॉलम या बार या पाई या एरिया के रूप में दिखाना है तो आप इनमें से किसी को भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। हमें कॉलम वाले ऑप्शन को सिलेक्ट किया, उसको हमने थ्री डी ऑप्शन को सिलेक्ट किया। हमें थ्री डी के रूप में दिखाना था इसे, इसीलिए हमने इसे थ्री डी से सिलेक्ट किया। नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहाँ पे डेटा रेंज जिसे आप चार्ट के द्वारा आप दिखाना चाहते हैं, हमने पहले से सिलेक्ट कर रखा था, इसीलिए यहाँ पे ये ऑलरेडी बना हुआ है। जो डेटा है उसे आप किसको आप सीरीज या रो में रखना चाहते हैं तो आप यहाँ से अरेंज कर सकते हैं। अगर आपको कॉलम में रखना है तो कॉलम में या रो में तो रो में रख, रख सकते हैं। फिर डेटा सीरीज है, आप डेटा सीरीज को भी आप अरेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे सैलरी है, आप जो सैलरी वाले को पोर्शन है उसे एक्स वाई में, एक्स एक्सिस में रखना चाहते हैं या वाई में, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ये सैलरी वाले यहाँ पे देख सकते हैं, पहले से वाई वैल्यू है इसकी। फिर नेक्स्ट पे क्लिक करें, यहाँ पे चार्ट एलिमेंट है। अगर आप इसको कोई टाइटल देना चाहते हैं, किसके बारे में आप चार्ट बना रहे हैं, तो आप यहाँ से दे सकते हैं। आप यहाँ पे एक्स के एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस पे जो अलग से कुछ लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ से लिख सकते हैं। हमने सिर्फ टाइटल में सैलरी ग्राफ टाइप किया। फिर डिस्प्ले ग्रिड में आपको जो सैलरी ग्राफ है वो किस साइड में आना चाहिए वो आप अरेंज कर सकते हैं, लेफ्ट राइट या सेंटर में। हमने राइट में रहने दिया और ओके पे क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक चार्ट बन के आ गया। पहले वाला जो था हमने सेलेक्ट किया था डिपार्टमेंट वाला, वो नीचे एक्स एक्सिस में, और जो सैलरी वाला है वो वाई वाले एक्सिस में, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं।
तो इस प्रकार से यहाँ पे ग्राफ बन के आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप चार्ट का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन ऑब्जेक्ट का है, इंसर्ट पे क्लिक करें, ऑब्जेक्ट और ओ एल ई ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लें। जैसे आपने इम्प्रेस में सीखा था, ओ एल ई ऑब्जेक्ट की मदद से आप जो आपकी सीट है उस सीट पे आप किसी दूसरी फाइल को आप इंसर्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे प्रेजेंटेशन फाइल को सिलेक्ट किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे प्रेजेंटेशन फाइल जो इम्प्रेस की फाइल है वो एक्सेल की सीट पे यहाँ पे आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आप इसके अंदर इम्प्रेस का काम कर सकते हैं। इसके अंदर अगर आपको कोई स्लाइड इंसर्ट करनी है या फिर आपको कुछ टाइप करना है तो आप टाइप कर सकते हैं। हमने आउटलाइन ऑप्शन को सिलेक्ट किया। अगर मुझे यहाँ पे कुछ लिखना है तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ। कोई स्लाइड बनानी है तो मैं स्लाइड यहाँ पे बना सकता हूँ। मैंने यहाँ पे स्प्रेडशीट लिखा और बाहर क्लिक कर दिया। जब आप इसके अंदर क्लिक करेंगे, एक बार क्लिक करेंगे तो एक ग्रीन कलर का डॉट आएगा, इसे आप इसे डिलीट कर सकते हैं। और डबल क्लिक करेंगे तो फिर से जो इम्प्रेस की फाइल है वो यहाँ से ओपन हो जाएगी, उसके अंदर आप काम कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ऑब्जेक्ट ऑप्शन का भी उपयोग कर सकते हैं। अब आप फॉर्मेट मेन्यू के बचे हुए ऑप्शन के बारे में सीखेंगे। क्या आप बता सकते हैं फॉर्मेट मेन्यू का उपयोग क्यों करते हैं? फॉर्मेट मेन्यू से आप अपने स्प्रेडशीट के सीट को अलग-अलग प्रकार की फॉर्मेटिंग को दे सकते हैं। जैसे आप कैरेक्टर की फॉर्मेटिंग को कर सकते हैं, पेज के फॉर्मेटिंग को कर सकते हैं, आप ऑटो फॉर्मेट का भी उपयोग कर सकते हैं और फिर बहुत से ऑप्शन जिनका उपयोग आप फॉर्मेट मेन्यू की मदद से कर सकते हैं। क्या आपको याद है कि आपने फॉर्मेट मेन्यू के कौन-कौन से ऑप्शंस को सीखा था? आपने फॉर्मेट मेन्यू के ऑप्शन जैसे कि default formatting, cell, row, column, sheet, change case, auto format, conditional formatting, style and formatting इत्यादि के बारे में सीखा था। अब आप अलाइनमेंट, अरेंज, फ्लिप, ग्रुप के बारे में सीखेंगे। क्या आप बता सकते हैं अलाइनमेंट क्या होता है? अलाइनमेंट से आप अपनी सीट के डेटा को सेल के लेफ्ट, राइट, सेंटर, टॉप इत्यादि जगह पर रख सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं अलाइनमेंट का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर अलाइनमेंट के बारे में सीखते हैं। सबसे पहले फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, अलाइनमेंट को सिलेक्ट करें। यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन दिया हुआ है, default, centre, right, left, top. तो आप इनमें से अपने टेक्स्ट को उस उस अलाइनमेंट में रख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पहले से कुछ डेटा को टाइप किया हुआ है।
हमने यहाँ पे सेल के साइज़ को, जो कॉलम है, हमने कॉलम के साइज़ को बढ़ाया यहाँ पे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक किया, अलाइनमेंट पे क्लिक किया, लेफ़्ट पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं जो डेटा था, जो सेल के अंदर जो लिखा हुआ था नंबर, वो लेफ़्ट साइड में आ गया। अगर इसको आपको फिर से चेंज करना है, फॉर्मेट पे क्लिक करें, अलाइनमेंट पे क्लिक करें, हमने सेंटर पे क्लिक किया तो जो टेक्स्ट है, जो नंबर लिखा हुआ है, वो सेंटर में आ गया। हमने इस पूरे डेटा को सेलेक्ट किया जो उस कॉलम में है, फॉर्मेट पे क्लिक किया, राइट पे क्लिक कर दिया। तब आप देख सकते हैं जो भी नंबर्स थे वो सारे राइट साइड में चले गए। फिर से हम फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, अलाइनमेंट पे जाएँगे और जस्टिफाई पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही जस्टिफाइड पे क्लिक करेंगे तो आप देखते हैं जो भी नंबर्स थे वो सारे लेफ़्ट साइड में आ गए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने एक सेल के अंदर ए को टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इसके साइज़ को, फॉन्ट साइज़ को कम कर दिया। यहाँ पर हम आपको दिखाना चाहते हैं कि इसको हम अलग अलग अलाइनमेंट में रख सकते हैं। फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक किया हमने, अलाइनमेंट पे क्लिक किया, टॉप पे क्लिक किया। तो आप देख सकते हैं ये जो अब ए लिखा हुआ था ये सेल के टॉप में आ गया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर अलाइनमेंट पे क्लिक किया, सेंटर पे क्लिक किया, जो टेक्स्ट है वो सेंटर में आ गया। फिर से अलाइनमेंट फॉर्मेट पे क्लिक किया, अलाइनमेंट पे क्लिक किया और बॉटम। जैसे हमने बॉटम पे क्लिक किया तो देख सकते हैं जो ए लिखा हुआ वो सेल के बॉटम में आ गया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अलाइनमेंट का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं अरेंज विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? अरेंज विकल्प के उपयोग से आप अपने ऑब्जेक्ट को अलग-अलग ऑर्डर में चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप अपने ऑब्जेक्ट को सेल के बैकग्राउंड में सेट कर सकते हैं और सेल के ऊपर भी रख सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं अरेंज विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं अरेंज विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं। अरेंज विकल्प का उपयोग आप सिर्फ क्लिप आर्ट या जो भी आपने स्लाइड, जो भी आपने सीट के ऊपर चित्र को इंसर्ट किया है, आप उसके अंदर ही इसका उपयोग कर सकते हैं। हमने यहाँ पे सेकंड सीट वन को सिलेक्ट किया, जहाँ पे हमने पहले से ही एक पिक्चर को इंसर्ट किया हुआ था, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अभी ये पिक्चर सेल के ऊपर है। अगर आप इसको बैकग्राउंड में लाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि ये बैकग्राउंड के अंदर आए, तो हम फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, अरेंज पे जाएँगे। यहाँ पे आप अलग अलग ऑप्शन देख सकते हैं, bring to front, forward one, back one, send to back.
और टू बैकग्राउंड। हमने टू बैकग्राउंड पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ये जो चित्र है, ये जो आपने पिक्चर इंसर्ट किया था ये बैकग्राउंड के अंदर आ गया। अब आप इसके अंदर कुछ भी टाइप कर सकते हैं, जो भी है ये बैकग्राउंड के अंदर ये सेट हो गया। इस प्रकार से आप अरेंज की मदद से अपने पिक्चर को बैकग्राउंड में भेज सकते हैं, उसे फिर सेल के सेल के ऊपर या उसे जो भी दूसरे ड्राइंग बनाए उसके ऊपर ला सकते हैं। इस प्रकार से आप अरेंज विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं फ्लिप विकल्प से क्या होता है? फ्लिप विकल्प के द्वारा आप अपने ऑब्जेक्ट को रोटेट कर सकते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, जैसे कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं फ्लिप विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं फ्लिप का उपयोग क्यों करते हैं। फ्लिप का उपयोग आप इमेज या ड्राइंग जो बनाया है, क्लिप आर्ट बनाया है, उसके ऊपर आप कर सकते हैं। सबसे पहले हमने ड्राइंग टूल बार की मदद से एक शेप को हमने यहाँ पे ड्रॉ किया। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे एक शेप को ड्रॉ किया। अब आप इसे फ्लिप की मदद से आप इसको रोटेट करना चाहते हैं तो आप इसे रोटेट कर सकते हैं। यहाँ पे दो प्रकार है, एक वर्टिकली और एक हॉरिजॉन्टली। हमने वर्टिकली पे क्लिक किया तो ये आप वर्टिकली रोटेट हो गया। इसी प्रकार से अगर आप इसे हॉरिजॉन्टली रोटेट करना चाहते हैं तो फ्लिप हॉरिजॉन्टली पे क्लिक करेंगे तो ये हॉरिजॉन्टली रोटेट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप फ्लिप की मदद से इमेज को आप रोटेट कर सकते हैं। अगला विकल्प ग्रुप का है। इसके द्वारा आप अपने किसी भी पिक्चर और क्लिप आर्ट को एक ग्रुप में बना सकते हैं। अगर आप ग्रुप बनाने के बाद वह एक बार में सभी को सेलेक्ट कर लेगा। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं ग्रुप विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं। आइए वीडियो की मदद से दो ऑब्जेक्ट का ग्रुपिंग करना सीखते हैं कि ग्रुपिंग से क्या होता है। सबसे पहले आप ड्राइंग टूल बार की मदद से कोई दो ऑब्जेक्ट को ड्रॉ कर लें, जैसा आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे दो अलग-अलग शेप को ड्रॉ किया। अभी देखते हैं हम अगर सेलेक्ट कर रहे हैं तो दोनों अलग-अलग एक साथ दोनों सेलेक्ट नहीं हो रहा, एक एक करके सेलेक्ट हो रहा है। पहले इसे शिफ्ट बटन के साथ दोनों को एक बार सेलेक्ट कर लें, शिफ्ट बटन प्रेस करके रखें और दोनों को सेलेक्ट कर लें। फिर फॉर्मेट पे क्लिक करें, ग्रुप पे क्लिक कर दें और ग्रुप ऑप्शन को सिलेक्ट कर दें। तो अभी इसका ये ग्रुप बन चुका है। जब भी आप इनमें से किसी एक को सिलेक्ट करेंगे कि दोनों इमेज एक साथ सिलेक्ट होगा। जैसा आप वीडियो में देखते हैं, हमने सिर्फ एक इमेज को सिलेक्ट किया, फिर उसको हम ड्रैग कर रहे हैं तो दोनों इमेज एक साथ ड्रैग हो रहा है, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर आप इसके ऊपर फॉर्मेटिंग करेंगे तो दोनों एक साथ इसके अंदर फॉर्मेटिंग होगा। जो भी फॉर्मेटिंग करेंगे इस दोनों इमेज को, इस दोनों इमेज के अंदर फॉर्मेटिंग होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से ये ग्रुप हो गया। अगर आप।
अगर इससे आप बाहर आना चाहते हैं तो इसके लिए फिर से फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ग्रुप पे जाएँगे और इस अनग्रुप पे क्लिक कर देंगे। जब आप अनग्रुप पे क्लिक कर देंगे, ये आप ग्रुप से बाहर आ जाएँगे। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जब आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो ये फिर से एक एक करके ये सिलेक्ट होगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इसको एक बार फिर से हम सेलेक्ट करेंगे, पहले इसको फिर से हम ग्रुप बनाएँगे। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि हाईलाइट नहीं हो रहा। हाईलाइट इसीलिए नहीं हो रहा क्योंकि हमने दोनों को भी सिलेक्ट नहीं किया है। इसके लिए दोनों को पहले, इसके लिए दोनों को पहले सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, ग्रुप, फिर ग्रुप ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ग्रुप हो गया। अब जब आप एंटर ग्रुप पे क्लिक करेंगे फॉर्मेट में जाके, तो बाकी के जो ऑप्शन है वो हाईलाइट हो जाएगा और ये उससे बाहर आ जाएगा। तो आप इस प्रकार से फिर से इसे दो तरीके से ग्रुपिंग से आप बाहर आ सकते हैं, एक तो एंटर ग्रुप के थ्रू और एक अनग्रुप करके। तो इस प्रकार से आप ग्रुपिंग, ग्रुप की मदद से दो या दो से ज़्यादा पिक्चरों को ग्रुप बना सकते हैं, उसको आप एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके अंदर एक साथ फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। आइए अब सभी बहुत से अन्य फॉर्मूलों के बारे में सीखेंगे, जैसे कि sum if, sum ifs, count if, count ifs, large, small, average if और मैच फॉर्मूलों के बारे में सीखेंगे। क्या आप बता सकते हैं काउंट इफ फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? काउंट इफ फॉर्मूला का उपयोग आप जब करेंगे अगर आप किसी डेटा में से किसी एक कंडीशन के अनुसार किसी कॉलम अथवा रो में से उसे काउंट करना चाहते हैं तो आप काउंट इफ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। इसके लिए फॉर्मूला होता है equal to count if test range semicolon condition. आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं काउंट इफ फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से हम काउंट इफ फॉर्मूला के बारे में सीखते हैं कि काउंट इफ फॉर्मूला की मदद से क्या होता है। सबसे पहले आप देखते हैं सीट वन पे हमने कुछ डेटा बनाया हुआ है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे एक डेटा टाइप किया है। हम इस डेटा को कॉपी कर लेंगे क्योंकि हम इसे अलग सीट पे इसे पेस्ट करेंगे। पेस्ट करके वहाँ पे हम फॉर्मूला के बारे में सीखेंगे। तो हमने इसको यहाँ से कॉपी किया, एक हमने यहाँ पे अलग सीट को इंसर्ट किया, यहाँ पे राइट क्लिक किया, लास्ट में एक बॉक्स आ जाएगा। फिर हमने आफ्टर करंट सीट सेलेक्ट किया, उसके बाद एक यहाँ पे नई सीट आ गया, जैसे आप वीडियो में देखते हैं। फिर हमने सीट पे पेस्ट कर दिया जो भी हमने डेटा वहाँ से कॉपी किया था। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे एक नई सीट है, नई सीट पे हमारे पास कुछ डेटा है। अब हमें इसके अंदर काउंट इफ फॉर्मूला का उपयोग करना सीखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमें इस डिपार्टमेंट वाले ऑप्शन में से अगर किसी एक पर्टिकुलर इंसान को हमें काउंट करना है, किसी जो जैसे इंजीनियर है, हमें उसे काउंट करना है कि इसके अंदर कितनी बार आ रहे हैं तो हम इसके लिए काउंट इफ का उपयोग करेंगे। तो हमें सबसे पहले डिपार्टमेंट ऑप्शन जो है उसको हमने कॉपी पेस्ट किया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर हमने जो स्टार्टिंग के फाइव नेम है, उसको हमने यहाँ पे कॉपी और पेस्ट कर दिया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। क्योंकि ये नेम बार बार इस लिस्ट के अंदर रिपीट हो रहे हैं तो हमें चेक करना है कि जैसे इंजीनियर है, वो कितनी बार इस लिस्ट के अंदर है, डॉक्टर है, वो कितनी बार इस लिस्ट के अंदर है, ये साइंटिस्ट है, वो कितनी बार इस लिस्ट के अंदर है, इस सबको हमें काउंट करना है। तो इसके लिए हमें काउंट इफ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। जैसा आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमें अगले वाले सेल में काउंट इफ लिखा। अब हमें इनकी संख्या को काउंट करना है कि इंजीनियर कितने हैं। तो अब हम यहाँ पे फॉर्मूला का यूज करेंगे। हमने यहाँ पे इक्वल टू को टाइप किया, फिर काउंट इफ लिखा। काउंट इफ लिखने के बाद यहाँ पे रेंज पूछ रहे हैं। रेंज जहाँ पे आप सर्च करना चाहते हैं, जिस लिस्ट के अंदर आप सर्च करना चाहते हैं, तो हम उस रेंज को सिलेक्ट करेंगे। तो हमारा रेंज डिपार्टमेंट वाला है, क्योंकि हम डिपार्टमेंट में से सर्च करना है, तो हम इस वाले को कॉलम को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पे सेमी कॉलम लगाया। हमने यहाँ पे शिफ्ट एफ फोर से हमने जो भी किया था, सेलेक्ट किया था, उसे हमने फ्रीज कर दिया। फ्रीज हम इसीलिए करते हैं ताकि जब हम नीचे जाएं तो ये वेरी ना करे, जो भी हम डेटा सेलेक्ट किया वो बार बार चेंज ना हो, इसलिए हमने इसे लॉक कर दिया। फिर सेमी कॉलम लगाया। फिर यहाँ पे क्राइटेरिया है, आप किसे सर्च करना चाहते हैं। हमें इंजीनियर को सर्च करना है, तो हमने क्राइटेरिया में इंजीनियर को यहाँ पे सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को हम क्लोज करेंगे और क्लोज करने के बाद हम एक बार एंटर बटन प्रेस करेंगे। इस लिस्ट के जैसे एंटर बटन प्रेस करेंगे, जो भी आंसर है वो यहाँ पे आ जाएगा। इस लिस्ट के अंदर जितने भी इंजीनियर हैं उसको काउंट करके यहाँ पे बता देगा। जैसे आप यहाँ पे काउंट कर सकते हैं, यहाँ पे कितने इंजीनियर्स हैं, फोर टाइम्स हैं। फिर आप इसके राइट साइड में यहाँ पे डबल क्लिक करें। डबल क्लिक करने के बाद बाकी के जितने भी हैं उनको यहाँ पे काउंट करके उनकी डिटेल्स, उनके डेटा यहाँ पे आ जाएगा, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। डॉक्टर यहाँ पे तीन, साइंटिस्ट तीन, मैनेजमेंट तीन और फाइनेंस के तीन बंदे यहाँ पे इस लिस्ट के अंदर हैं। तो इस प्रकार से आप काउंट इफ फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं।
क्या आप बता सकते हैं काउंट इफ्स फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? काउंट इफ्स फॉर्मूला का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आप किसी डेटा के रो अथवा कॉलम में से किसी डेटा को दो या दो से ज़्यादा कंडीशन के अनुसार काउंट करना चाहते हैं तो आप काउंट इफ्स फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। इसके लिए फॉर्मूला होता है equal to count ifs range one semicolon criteria one semicolon range two criteria two bracket close. आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं काउंट इफ फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो के द्वारा सीखते हैं काउंट इफ्स फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं काउंट इफ्स की मदद से आप दो कंडीशन के साथ आप किसी डेटा को आप काउंट कर सकते हैं। यहाँ पे हमने पहले काउंट इफ की मदद से हमने सिर्फ इंजीनियर को काउंट किया था कि वो लिस्ट में कितनी बार आ रहे हैं, लेकिन काउंट इफ यहाँ पे डबल कंडीशन या उससे ज़्यादा कंडीशन के साथ काम करेगा। अगर आपको चाहते हैं कि जो इंजीनियर है वो जो दिल्ली में रहता है वो कितनी बार यहाँ पे रिपीट हो रहा है उसे आप काउंट करना चाहते हैं तो आप काउंट इफ्स का उपयोग करेंगे। सबसे पहले हमने लोकेशन वाले ऑप्शन को यहाँ पर हमने कॉपी पेस्ट किया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं हमने लोकेशन वाले को उसको यहाँ पे कॉपी पेस्ट किया। फिर उसके बाद हमने आगे यहाँ पे काउंट इफ लिखा। हमें यहाँ पे काउंट करना है जो इंजीनियर है वो दिल्ली में रहता है वो कितना है, जो डॉक्टर है वो सिर्फ पुणे में रहता है वो कितनी बार आया, जो साइंटिस्ट है मुंबई में रहता है वो कितनी बार है। हमें इस लिस्ट को काउंट करना है। तो उसके लिए हम count if count ifs formula का उपयोग करेंगे। तो हमने equal to count ifs formula type किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे पूछ रहा रेंज वन, कंडीशन वन है यहाँ पे जो भी आप जिसे आप सर्च करना चाहते हैं, तो वो हमारा पहली कंडीशन हो गया। हमने डिपार्टमेंट वाले ऑप्शन को यहाँ पे कॉलम को सिलेक्ट किया, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। सेमी कॉलम, यहाँ पर हम सेमी कॉलम लगाएंगे। सेमी कॉलम लगाने के बाद यहाँ पे क्राइटेरिया वन जिसे आप सर्च करना चाहते हैं, जिस लिस्ट के अंदर आप जिसे आप सर्च करना चाहते हैं वो क्राइटेरिया होगा। हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया, सेमी कॉलम लगाया। सेमी कॉलम लगाने के बाद क्राइटेरिया जिसे आपको सर्च करना है, हमें इंजीनियर को सर्च करना है यहाँ पे, तो इंजीनियर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। हमने इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद सेमी कॉलन फिर से लगाएंगे। सेमी कॉलन लगाने के बाद यहाँ पे रेंज टू पूछ रहा है, सेकंड कंडीशन आ गई यहाँ पे। जैसा आप जानते हैं काउंट इफ में दो कंडीशन के साथ काम करते हैं, तो ये सेकंड कंडीशन, फिर सेमी कॉलन लगाया, फिर से हमने यहाँ पे फिर हमें दिल्ली सेलेक्ट कर लिया, जो क्राइटेरिया टू है हमने दिल्ली को सेलेक्ट किया।
जब ब्रैकेट क्लोज करके एंटर बटन दबाएँगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो इंजीनियर है जो दिल्ली में रहता है वो कितनी बार है, वो वन है। इसी प्रकार से डॉक्टर जो पुणे में रहता है वो कितनी बार है, दो। साइंटिस्ट जो मुंबई में रहता हो टू। मैनेजमेंट जो बेंगलुरु में रहता हो वन। फाइनेंस जो गुड़गांव में रहता हो वन। तो इसको आप देख सकते हैं जो काउंट इफ है यहाँ पे क्या किया, दो कंडीशन के साथ इसने काम किया। तो इस प्रकार से आप काउंट इफ का उपयोग आप कर सकते हैं। अब आप सम इफ फॉर्मूला के बारे में सीखेंगे। सम इफ फॉर्मूला के द्वारा आप किसी डेटा में से किसी भी एक नेम अथवा किसी दूसरी कंडीशन से उसका सम अथवा टोटल निकाल सकते हैं। इसके लिए फॉर्मूला होता है equal to sum if range semicolon criteria semicolon sum range. आइए वीडियो को देखकर सम इफ फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से सम इफ फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। सम इफ फॉर्मूला से क्या होता है? सम इफ फॉर्मूला की मदद से आप किसी कंडीशन के द्वारा किसी एक कोई भी कंडीशन लगा के उसका आप टोटल कर सकते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने सबसे पहले यहाँ पे एक कॉलम को इंसर्ट किया, जैसे आपको वीडियो में देख सकते हैं। हमें लोकेशन से पहले एक कॉलम चाहिए तो उसके लिए हमने लोकेशन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट किया, रो इंसर्ट और फिर कॉलम इंसर्ट पे क्लिक किया। एक कॉलम हमारे पास यहाँ पे इंसर्ट हो गया, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टोटल सैलरी का कॉलम है। हमें इसके अंदर सिर्फ जो इंजीनियर है, कितने टोटल इंजीनियर है, सिर्फ उसी का जो सैलरी है वो काउंट करके यहाँ पे दिखाए, या फिर जो डॉक्टर है इसके अंदर जितने भी डॉक्टर है सिर्फ डॉक्टर की सैलरी को यहाँ पे काउंट करके दिखाए, या साइंटिस्ट है जितने भी सिर्फ साइंटिस्ट के सैलरी को काउंट करके दिखाएँ। तो इसके लिए हम सम इसके लिए हम सम इफ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल यहाँ पे इंजीनियर चार है, डॉक्टर यहाँ पे तीन है। तो इसके अंदर जितने भी इंजीनियर्स हैं अगर उनके सैलरी को टोटल करना है सिर्फ, तो इसके लिए हम सम इफ फॉर्मूला यूज करेंगे। तो हमने यहाँ पे सम इफ टाइप किया। अब हमें इसका टोटल निकालेंगे। इसके लिए इक्वल टू सबसे पहले आप इक्वल टू लगाएँ। इक्वल टू लगाने के बाद सम इफ टाइप करें, ब्रैकेट को स्टार्ट करें। यहाँ पे शिफ्ट नाइन से हमने ओपन ब्रैकेट लगाया। यहाँ पे पहला ऑप्शन आ रहा है रेंज। तो रेंज हमारा जो है यहाँ पे जो डिपार्टमेंट जिसके जिसकी आप सैलरी निकालना चाहते हैं, जैसे इंजीनियर है तो इंजीनियर किस लिस्ट के अंदर है, ये डिपार्टमेंट वाले लिस्ट में, तो ये रेंज हो गया। तो हमने इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद सेमी कोलन लगाएँगे।
हमने यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया, फिर क्राइटेरिया क्राइटेरिया किस, किसी अगर एक पर्टिकुलर व्यक्ति का अगर आपको पर्सन का सिर्फ़ सम करना है तो हमने उसको सेलेक्ट किया। हमें इंजीनियर की सैलरी को सम करना था तो हमने इंजीनियर को यहाँ पे सेलेक्ट किया सेमी कॉलन फिर सम रेंज सम रेंज जिसमें हमें सम करना है, जिनका हमें सम करना है। सैलरी में से हमें सम करना है तो हमने सैलरी वाले कॉलम को यहाँ पर सेलेक्ट किया और ब्रैकेट को क्लोज किया। शिफ्ट ज़ीरो से ब्रैकेट हमने क्लोज किया, एंटर बटन को प्रेस किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आंसर आएगा, जितने भी यहाँ पे इंजीनियर्स हैं, उनकी जो सैलरी अलग अलग सैलरी जैसे फोर फोर इंजीनियर्स है तो उनका यहाँ पे जो टोटल होगा अमाउंट वो इन चारों को यहाँ पे सम करके इसका आंसर यहाँ पे आ जाएगा। इसी प्रकार से अगर आपको सबका निकालना है, जैसे डॉक्टर, साइंटिस्ट, मैनेजर तो आप यहाँ पे क्लिक करें, राइट साइड में जो बटन है उस पर डबल क्लिक करें तो ये कॉपी डाउन हो जाएगा, सबका यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आंसर आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, डॉक्टर के तीन है तो तीनों के सैलरी यहाँ पे, साइंटिस्ट तीन है, साइंटिस्ट के तीनों की सैलरी यहाँ पे काउंट करके, फाइनेंस के तीन है, तीनों को यहाँ पे काउंट करके यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने सबका काउंट किया तो टू ट्वेंटी नाइन आ रहा है। अगर हम टोटल सैलरी को यहाँ पे काउंट करें तो यहाँ पे भी two three nine four time zero जो दोनों इक्वल है, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं जो कि जो भी आपने लगाया है ये वैल्यू सही है या गलत है। तो इस प्रकार से आप सम इफ फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अगला फॉर्मूला सम इफ्स का है। इस फॉर्मूला का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आप किसी डेटा में से दो या दो से ज़्यादा कंडीशन के अनुसार उसका सम अथवा टोटल निकालना चाहते हैं तो आप इसके लिए सम इफ्स फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। सम इफ्स फॉर्मूला के सम इफ्स के लिए फॉर्मूला होता है equal to sum ifs sum range semicolon range one semicolon criteria one semicolon range two semicolon criteria two. आइए वीडियो को देखकर सम इफ फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं सम इफ्स फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। सम इफ्स फॉर्मूला की मदद से आप दो कंडीशन के साथ उसको आप टोटल करा सकते हैं। जैसे सम इफ के साथ हमने सिर्फ एक कंडीशन दिया था और हमने टोटल किया था, यहाँ पे हम दो या उससे ज़्यादा कंडीशन को देकर हम इसको टोटल करा सकते हैं। आइए देखते हैं इसका उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे सम इफ्स लिखा, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं, equal to sum ifs bracket को स्टार्ट किया हमने यहाँ पे। सबसे पहले आ रहा है सम रेंज, इसके अंदर हम सबसे पहले सम रेंज देंगे, किसके अंदर हमें टोटल करना है। तो पहला कंडीशन हमारा ये हो गया।
नहीं, हमारे पहले कंडीशन नहीं है, हमने यहाँ पे सिर्फ सम रेंज दिया है यहाँ पे। जैसे कि मान लीजिए आपको इंजीनियर की सैलरी निकालना है कि जो दिल्ली के अंदर रहता है सिर्फ उसी का टोटल करके दिखाए। इसी प्रकार से डॉक्टर जो पुणे में रहता है, जितने भी डॉक्टर पुणे में रहते हैं उनका टोटल करके दिखाए। साइंटिस्ट जो मुंबई में रहता है उसका टोटल करके दिखाए। जो मैनेजमेंट का है जो बेंगलुरु में रहता है सिर्फ उसका टोटल यहाँ पे करके दिखाए। तो उसके लिए हमने सबसे पहले यहाँ पे सम रेंज दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सम रेंज के बाद हमने सेमी कॉलम लगाया। सेमी कॉलम के बाद हमने यहाँ पे जो पहला रेंज है, जो पहला कंडीशन हम देंगे कि किसका सैलरी निकालना चाहते हो, वो हमने यहाँ पे रेंज दिया जिसमें से हम सैलरी निकालेंगे। अब इनमें से क्राइटेरिया जिस पर्टिकुलर पर्सन को आपको सैलरी निकालना है तो वो हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। Semi colon criteria one, criteria one में हम यहाँ पे इंजीनियर को हमने सेलेक्ट कर लिया, क्योंकि इस रेंज के अंदर जो हमने सेलेक्ट किया है उसके अंदर हमें इंजीनियर की सैलरी निकालनी है। तो हमारा पहला ही कंडीशन हो गया। इसके बाद हमने सेमी कॉलम लगाया। अब यहाँ पे रेंज टू जो सेकंड कंडीशन आएगा वो हम यहाँ पे लगाएंगे। सेकंड कंडीशन जो लोकेशन है कि मान लीजिए जैसे इंजीनियर है जो दिल्ली में रहता है सिर्फ उसी की सैलरी काउंट करना है, तो हमने यहाँ पे लोकेशन लगाया। पहले रेंज टू को हमने सेलेक्ट किया, सेमी कॉलन। अब पर्टिकुलर हम किसी लोकेशन को सेलेक्ट करेंगे, जो क्राइटेरिया टू है वो हम उसमें दिल्ली को सेलेक्ट किया, फिर ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन हमने यहाँ पे प्रेस किया। तो इसके अंदर क्या होगा, जो पहला हमारा रेंज था डिपार्टमेंट वाला, उसके अंदर जो इंजीनियर है उसकी सैलरी, सेकंड कंडीशन जो हमने लगाया लोकेशन का, जो दिल्ली में रहता हो, जो दिल्ली में इंजीनियर रहता है सिर्फ उसके जितने भी इंजीनियर हैं उनकी टोटल करके यहाँ पे दिखा दें। तो अब आप वीडियो में देखते हैं जो इंजीनियर है जो दिल्ली में रहता है उसकी टोटल वैल्यू यहाँ पे जो सैलरी है वो सिक्सटी थाउजेंड यहाँ पे जो आपको आंसर दिखाया जा रहा है, क्योंकि वन है दिल्ली के अंदर पर्सन जो उसकी सैलरी सिक्सटी है वो यहाँ पे दिखा रहा है। इसी प्रकार से डॉक्टर जो पुणे में टोटल कितने हैं यहाँ पे टू है, जब हम इसके निकालेंगे। इसी प्रकार से साइंटिस्ट मुंबई में कितने साइंटिस्ट हैं, दो, उसकी सैलरी अगर काउंट करना है तो आप यहाँ से निकाल सकते हो। एक बार फिर से समझते हैं इस फॉर्मूला का कैसे उपयोग करते हैं। Equal to sum ifs, bracket को स्टार्ट, सबसे पहले आपका सम रेंज आएगा जिसमें से आपको जिसका आपको टोटल करना है, हमें सैलरी का टोटल करना है, ये जो भी नंबर हो सकता है यहाँ पे हो सकता है मार्क्स हो सकते हैं, कुछ अलग हो सकते हैं, आप उनको पहले सेलेक्ट करेंगे। हम उनको सेलेक्ट किया, सेमी कॉलम लगाया। सेमी कॉलम के बाद आपको पहला कंडीशन दे रहा है कि आपको एक रेंज सेलेक्ट करना है जिसके अंदर किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति का आपको उसका टोटल निकालना है। तो हमने रेंज यहाँ पे सेलेक्ट किया। क्राइटेरिया जिस उस रेंज में से किसी एक व्यक्ति को आपको निकालना चाहते हैं। हमने पहले वहाँ पे इंजीनियर निकाला था, अब हमें यहाँ पे डॉक्टर को निकालना है, तो हमने रेंज को सेलेक्ट किया। फिर क्राइटेरिया में हमने डॉक्टर को सेलेक्ट किया, सेमी कॉलम लगाया। अब सेकंड रेंज आएगा हमारे पास, जो सेकंड कंडीशन है कि लोकेशन के अलग अलग लोकेशन, हमने लोकेशन वाले रेंज को सेलेक्ट किया। फिर हमने वहाँ पे सेमी कॉलम लगाया। सेमी कॉलम लगाने के बाद जो क्राइटेरिया किस लोकेशन को आपको निकालना है वो हम सेलेक्ट करेंगे। हमने यहाँ पे पुणे को सेलेक्ट किया और फिर ब्रैकेट को हम क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद जब आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे, जो इसके अंदर वैल्यू आएगी, जैसे कि डॉक्टर जो पुणे के अंदर रहता है, जितने भी डॉक्टर पुणे के अंदर रहता है उसका टोटल कितना आना चाहिए, कितनी सैलरी है, वो यहाँ पे काउंट करके बताएगा। इसी प्रकार के जो साइंटिस्ट है, जो मुंबई में जितने भी साइंटिस्ट हैं, यहाँ पे जैसे आपको तीन दिखाया जा रहा है, तीन साइंटिस्ट मुंबई के अंदर है, जो उनकी टोटल सैलरी है वो काउंट करके यहाँ पे बता दिया। तो इस प्रकार से आप सम इफ फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। आप उसकी मदद से दो या दो से ज़्यादा कंडीशन लगा के उसको टोटल या सम कर सकते हैं। अब आप लार्ज और स्मॉल फॉर्मूलाओं के बारे में सीखेंगे। लार्ज फॉर्मूला का उपयोग आप अपने सीट में सेकंड लार्जेस्ट वैल्यू को निकाल सकते हैं। लार्ज फॉर्मूला की मदद से आप, जैसे कि मैक्सिमम फॉर्मूला की मदद से हम मैक्सिमम वैल्यू निकालते हैं, उसके बाद जो सेकंड वैल्यू निकालना होता है या उसके बाद की वैल्यू जो हाईएस्ट वैल्यू निकालना होता है, तो उसके लिए हम लार्ज फॉर्मूला का उपयोग करते हैं। इसके लिए फॉर्मूला होता है equal to large number list semicolon rank. आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं लार्ज और स्मॉल फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से लार्ज फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं कि लार्ज फॉर्मूले की मदद से क्या होता है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पर हमने पहले से एक डेटा टाइप किया हुआ है। लार्ज फॉर्मूला की मदद से आप, जैसे कि मैक्सिमम जो वैल्यू होता है, जैसे मैक्सिमम फॉर्मूले की मदद से हम मैक्सिमम वैल्यू निकालते हैं, लार्ज फॉर्मूले की मदद से आप जो सेकंड नंबर पे मैक्सिमम वैल्यू आया है या थर्ड नंबर पे जो मैक्सिमम वैल्यू है या फोर्थ नंबर पे जो मैक्सिमम वैल्यू है, तो आप उसको रैंक रैंक वाइज उसे आप निकाल सकते हैं। हमने यहाँ पे एक कॉलम में रैंक और मैक्सिमम सैलरी को टाइप किया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। और रैंक में हमने यहाँ पे वन, रैंक में हमने यहाँ पे वन टू थ्री फोर तक रैंक हमने यहाँ पे दिया। रैंक वन जो हमारी मैक्सिमम सैलरी होगी, जैसे कि आपको पता है रैंक वन होते जो सबसे मैक्सिमम सैलरी है, जो मैक्सिमम नंबर होता है। तो मैक्सिमम नंबर निकालने के लिए आप सभी जानते हैं मैक्स फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। तो हमने यहाँ पे इक्वल टू मैक्स टाइप किया और जो सैलरी में से उसको हमने सेलेक्ट कर लिया। तो इसके अंदर जो भी सबसे बड़ी वैल्यू होगी वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं seven five four time zero सबसे बड़ी वैल्यू यहाँ पे हाईलाइट हो चुकी है। अब हम उसके बाद अगर चाहते हैं कि सेकंड नंबर पे इसमें से कौन सी वैल्यू है, थर्ड नंबर पे कौन सा है, फोर्थ नंबर पे कौन सा है, लार्ज फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। तो हमने यहाँ पे इक्वल टू लार्ज ब्रैकेट को स्टार्ट किया, फिर डेटा, डेटा हमारे पास जो है सैलरी में से हमें निकाल रहे हैं, इसमें से सेकंड नंबर पे निकालना है। हमने इसको पहले सेलेक्ट किया सेमी कॉलम, और फिर हमने यहाँ पे रैंक, जिस रैंक पे भी निकालना है, जितने नंबर आपको निकालना है कि आपको सेकंड नंबर पे निकालना है, बड़ी वैल्यू कौन सा है, थर्ड नंबर पे कौन सा है, तो आप यहाँ पे टाइप करेंगे नंबर। हमें सेकंड नंबर पे निकालना है तो हमने यहाँ पे टू टाइप किया, फिर एंटर बटन प्रेस कर दिया। तो आप देख सकते हैं जो सेकंड नंबर पे जो हाईएस्ट वैल्यू है वो five six four times zero है। हमें बाकी के निकालना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे नहीं आया क्योंकि हमने जो रैंक वाले पोजीशन को सेलेक्ट नहीं किया था, वो हमने इंडिविजुअल टू को वहाँ पे टाइप किया था, जिसकी वजह से जब हम नीचे कॉपी डाउन करेंगे तो ये सारे सेम वैल्यू आएगा। इसके लिए आप क्या करेंगे, इक्वल टू लार्ज टाइप करेंगे, ब्रैकेट ओपन, फिर जिसमें से भी आपको लार्ज वैल्यू निकालना है उसे सेलेक्ट करेंगे। हमने इस सेल को फ्रीज कर दिया ताकि ये नीचे वेरी ना करे, जब हम कॉपी डाउन करें तो ये सेम वैल्यू रिपीट ना हो। फिर जो रैंक टू है, जो हमने रैंक वाले कॉलम दिया था उसको, उस वाले को हमने सेलेक्ट किया टू ऑप्शन को और ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। जब आप यहाँ से डाउन करेंगे तो जो इसके साथ की वैल्यू है थ्री फोर, तो इन सब का ये ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके राइट पे डबल क्लिक करेंगे तो जो इसके साथ थ्री और फोर वैल्यू है, थर्ड नंबर पे मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है, फोर्थ नंबर पे मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है, तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लार्ज की मदद से जो सेकंड मैक्सिमम नंबर होता है, थर्ड मैक्सिमम या फोर्थ, ये रैंक के हिसाब से निकालना चाहते हैं तो आप उसे निकाल सकते हैं। स्मॉल फॉर्मूला के उपयोग से आप अपने सीट के सेकंड स्मॉलेस्ट वैल्यू को निकाल सकते हैं। जैसे कि मिनिमम फॉर्मूला की मदद से सबसे कम वैल्यू को निकालते हैं, उसके बाद कि अगर वैल्यू को निकालना हो कि उसके बाद कौन सी वैल्यू कम है, फिर उसके बाद, तो इसके लिए हम स्मॉल फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। स्मॉल फॉर्मूला की मदद से आप सेकंड, थर्ड या उससे मिनिमम वैल्यू को निकाल सकते हैं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं लार्ज और स्मॉल फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं स्मॉल फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। स्मॉल फॉर्मूला की मदद से आप जो सेकंड नंबर की मिनिमम वैल्यू है आप उसको निकाल सकते हैं। रैंक वाइज आप मिनिमम वैल्यू निकाल सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, अगर आपको सबसे कम मिनिमम वैल्यू, सबसे मिनिमम वैल्यू निकालना है, उसके लिए हम मिनिमम फॉर्मूला का उपयोग करते हैं। यहाँ पर वीडियो में देख सकते हैं, हमने एक सेल के अंदर मिनिमम सैलरी को टाइप किया। तो सबसे पहले हम मिनिमम सैलरी निकालने के लिए जो मिनिमम फॉर्मूला होता है एम आई एन, वो हम यहाँ पे टाइप करेंगे। हमने यहाँ पे equal to M I N min type किया, फिर जो सैलरी में से रेंज को हमने सेलेक्ट कर लिया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर बटन दबा दिया, जो इसके अंदर मिनिमम वैल्यू है वो यहाँ पे आ गया फोर्टी फाइव थाउजेंड, सबसे मिनिमम वैल्यू वो यहाँ पे आ गया। अब हम चाहते हैं जो सेकंड नंबर पे जो मिनिमम वैल्यू है या थर्ड नंबर पे जो मिनिमम वैल्यू है उसे काउंट करना है, तो इसके लिए हम स्मॉल फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। उसके लिए हम यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट को स्टार्ट, जो डेटा है उस डेटा को हम सेलेक्ट करेंगे, सेमी कॉलम, यहाँ पे रैंक दिया हुआ है, आपको किस रैंक पे वैल्यू निकालना है, सेकंड नंबर पे निकालना है, तो हमने यहाँ पे सेकंड को सिलेक्ट किया और ब्रैकेट को क्लोज किया। ब्रैकेट को क्लोज कर एंटर बटन को हमने दबा दिया, तो आप देख सकते हैं जो सेकंड नंबर पे मिनिमम वैल्यू है सिक्सटी थाउजेंड वो यहाँ पे आ गया। इसी प्रकार से आपको जो थर्ड नंबर पे निकालना है, थर्ड नंबर पे मिनिमम वैल्यू कौन सी है, फोर्थ नंबर पे कौन से है, तो यहाँ पे आप इसे कॉपी डाउन कर लें, उसे आप नीचे ड्रैग कर लेंगे तो आप बाकी थर्ड और फोर्थ का भी वैल्यू निकल जाएगा। तो इस प्रकार से आप स्मॉल फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अगला फॉर्मूला एवरेजइफ का है। क्या आप बता सकते हैं एवरेजइफ फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? एवरेजइफ के उपयोग से आप किसी डेटा में से एक कंडीशन के अनुसार आप उसका एवरेज निकाल सकते हैं। इसके लिए फॉर्मूला होता है equal to average bracket start range semicolon criteria semicolon average range bracket close. आइए अब वीडियो को देखकर एवरेजइफ फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं एवरेजइफ फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। एवरेजइफ फॉर्मूला की मदद से आप जो भी आपने डेटा टाइप किया उसी में से अगर किसी एक पर्टिकुलर पर्सन का आप एवरेज निकालना चाहते हैं तो आप निकाल सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एक डिपार्टमेंट वाला कॉलम है जिसके अंदर कुछ डिपार्टमेंट के लोग हैं, उसको हमने सेलेक्ट किया, उसको कॉपी पेस्ट यहाँ पे हमने कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
अब यहाँ पर आप देखते हैं डिपार्टमेंट में इंजीनियर, डॉक्टर, साइंटिस्ट, मैनेजमेंट और फाइनेंस, हमने ये इनको रखा हुआ है। अब हम चाहते हैं कि इसके अंदर जो इंजीनियर है, जितने भी इंजीनियर हैं, उसका एवरेज वैल्यू क्या है, जो सैलरी है उसकी एवरेज सैलरी क्या है। इसके लिए हम यहाँ पे एवरेज इफ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। आप देख सकते हैं हमने इसके आगे वाले डिपार्टमेंट के आगे वाले में यहाँ पे एवरेज इफ लिखा। हमें यहाँ पे इंजीनियर का एवरेज सैलरी निकालना है कि इसके अंदर जितने भी टोटल इंजीनियर हैं उसके यहाँ पे कितनी सैलरी है, उसके एवरेज कितना है। जैसे कि इंजीनियर, डॉक्टर, साइंटिस्ट, इन सभी का हमें निकालना है, इन सभी का अलग-अलग एवरेज निकालना है। इसके लिए हम equal to average if type करेंगे, equal to average if bracket को स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले रेंज पूछ रहा है, रेंज क्राइटेरिया हमें जिसका निकालना है इसको कॉलम देखे देखेंगे कहाँ पे है इन सब का रेंज। तो ये जो डिपार्टमेंट वाला है ये इसका पहला रेंज हो गया, हमने इस रेंज को सेलेक्ट किया। फिर semi colon criteria, criteria means किसका इस रेंज में से किसी एक का निकालना है, जैसे इंजीनियर का निकालना है तो हम इंजीनियर को सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये हमारा क्राइटेरिया हो गया। सेमी कॉलम, सेमी कॉलम के बाद एवरेज रेंज, हमें किसमें से एवरेज निकालना है, हमें सैलरी वाले कॉलम में से निकालना है, तो हम इस सैलरी वाले को कॉलम को सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। ब्रैकेट को क्लोज करने के बाद एंटर बटन प्रेस करेंगे। जब एंटर बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे जो इंजीनियर, जितने भी टोटल इंजीनियर्स हैं उसका यहाँ पे जो सैलरी का जो एवरेज होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे सिर्फ इंजीनियर का एवरेज वैल्यू यहाँ पे आया। इसी प्रकार से अगर आपको यहाँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं वीडियो में, यहाँ पे तीन इंजीनियर है, चार इंजीनियर है, तो इन चारों को जो टोटल करके एवरेज निकालेंगे तो आपका ये वैल्यू आएगा एटीन नाइन ट्रिपल जीरो। अगर आपको बाकी का निकालना है डॉक्टर का या साइंटिस्ट या फाइनेंस का, तो आप यहाँ पे क्लिक करके नीचे ड्रैग करेंगे तो इनका एवरेज वैल्यू निकल जाएगा। डॉक्टर का एवरेज सैलरी, साइंटिस्ट का एवरेज सैलरी, मैनेजमेंट वालों का और फाइनेंस का। तो इस प्रकार से आप एवरेज इफ फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब एवरेज इफ फॉर्मूला के बारे में सीखते हैं। एवरेज इफ्स फॉर्मूला का उपयोग आप किसी डेटा में से दो अथवा दो से ज़्यादा कंडीशन के अनुसार किसी का एवरेज निकालना चाहते हैं तो आप एवरेज इफ्स का उपयोग करेंगे। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं एवरेज इफ्स फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से एवरेज इफ फॉर्मूले के बारे में सीखते हैं कि इससे क्या होता है। इसकी मदद से आप किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति और उसके साथ में वो किस लोकेशन पे रहता है, आप उन दोनों कंडीशन को लगा के एवरेज को निकाल सकते हैं। एवरेज इफ में सिर्फ एक कंडीशन के साथ ये काम कर रहा था, लेकिन एवरेज इफ्स में इसके अंदर दो कंडीशन को आप लगा के उसका एवरेज निकाल सकते हैं।
जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने लोकेशन वाले कॉलम को यहाँ पे सेलेक्ट किया, उसका हमने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लिया। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे पहले से डिपार्टमेंट वाले कर रखा था कॉपी पेस्ट, यहाँ पे एक हमने लोकेशन वाले को यहाँ पे सेलेक्ट किया। अभी हमें यहाँ पे ये निकालना है कि जो इंजीनियर है जो दिल्ली के अंदर रहता है, सिर्फ उसका एवरेज यहाँ पे आए। एवरेज में क्या था कि सिर्फ टोटल जितने इंजीनियर्स हैं उनका एवरेज आए, लेकिन हमें एवरेज में जो इंजीनियर दिल्ली में रहता है उसका एवरेज कितना है सैलरी, इसके लिए हम इक्वल टू एवरेज इफ, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे टाइप किया। टाइप करने के बाद ब्रैकेट को स्टार्ट किया। यहाँ पे पहला आ रहा है एवरेज रेंज। एवरेज रेंज आपका जो सैलरी है जिसका आप एवरेज निकालना चाहते हैं वो होगा। तो हमने यहाँ पे सैलरी वाले कॉलम को सेलेक्ट किया, सेमी कॉलम लगाया। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है रेंज वन। रेंज वन आपका जिस पर्टिकुलर इंसान का या पर्सन का निकालना चाहते हैं ये वो होगा रेंज वन। हमने जो डिपार्टमेंट वाला कॉलम है उसको हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया। क्राइटेरिया जिसका आप निकालना चाहते हैं किसी एक इंसान का, जैसे कि हमें इंजीनियर का निकालना है जो दिल्ली में रहता है उसका एवरेज कितना है, तो हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया इंजीनियर को, सेमी कॉलम लगाया। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है सेकंड रेंज। सेकंड रेंज जैसे कि हमने आपको पहले वीडियो में बताया कि हमें इंजीनियर का निकालना है जो सिर्फ दिल्ली में रहता हो, तो उसके लिए अब लोकेशन वाला कॉलम जो सेकंड रेंज होगा हम उसको सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है उसको सेलेक्ट किया। फिर यहाँ पे सेकंड क्राइटेरिया आएगा। सेकंड क्राइटेरिया जिस लोकेशन में आप निकालना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे दो कंडीशन हमने लगाया, एक जो डिपार्टमेंट का था जिसी किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति का, दूसरा एक पर्टिकुलर लोकेशन का। फिर ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर बटन दबा दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इंजीनियर है जो दिल्ली में रहता है उसका एवरेज सैलरी सिक्सटी थाउजेंड, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ से ड्रैग किया, ड्रैग किया तो यहाँ पे हर एक का पर्टिकुलर निकल गया। डॉक्टर जो पुणे में रहता हो उसकी सैलरी। यहाँ पे एक चेंजेस करेंगे, जैसे कि हमने नीचे वाले कॉलम में इंजीनियर्स को हमने चेंज कर दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे इंजीनियर जो दिल्ली में रहता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एवरेज वैल्यू है वो यहाँ पे चेंज हो गया। पहले सिक्स सिक्सटी थाउजेंड था, अब फोर हो गया यहाँ पे, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जो फाइनेंस का है, जो गुड़गांव में रहता है फाइनेंस वाला, उसका एवरेज सैलरी यहाँ पे सेवनटीन थाउजेंड। तो इस प्रकार से आप एवरेज इफ्स का फॉर्मूला का आप उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं मैच फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? मैच फॉर्मूला के द्वारा आप अपने डेटा में से किसी वैल्यू को मैच करा सकते हैं। मैच फॉर्मूला की मदद से आप किसी भी सेल में लिखे डेटा की पोजीशन को जान सकते हैं, वह कौन सी पोजीशन पे है। इसके लिए फॉर्मूला होता है equal to match search criteria lookup array semicolon type then bracket close.
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि इस फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं मैच फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं और मैच के फॉर्मूला के उपयोग से क्या होता है। मैच फॉर्मूला की मदद से जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं लिस्ट के अंदर अगर आपको किसी की पोजीशन आपको फाइंड करना है या मैच कराना है कि वो किस नंबर पे है तो आप मैच फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। हमने यहाँ पे एक सेल के अंदर हमने इंजीनियर को कॉपी पेस्ट किया और एक में पोजीशन ऐसे ढूंढना है कि लिस्ट के अंदर उसकी पोजीशन क्या है। तो इसके लिए हम मैच फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। Equal to M A T C match हमने मैच यहाँ पे टाइप किया। ब्रैकेट स्टार्ट जिसकी भी पोजीशन जिसके भी आप मैच कराना चाहते हैं कि वो इस लिस्ट के अंदर कहाँ पे है या उसकी पोजीशन क्या है। पहले हमने उसको सेलेक्ट किया, फिर हमने उस लुकअप एरे जिसके अंदर आपको सर्च करना है। ये जो डिपार्टमेंट वाला ऑप्शन है, हमने इसको सर्च किया। सेमी कॉलम और type zero zero exact match हमें एग्जैक्ट मैच कराना है तो इसलिए हमने ज़ीरो यहाँ पे टाइप किया और ब्रैकेट को क्लोज किया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो इंजीनियर की जो पोजीशन है इस लिस्ट के अंदर वो कितनी है, वो वन है यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर हम इसको चेंज करेंगे, हमने यहाँ पे मैनेजमेंट को कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट किया इंजीनियर की जगह तो आप देख सकते हैं जैसे हमने यहाँ पे मैनेजमेंट किया, उसकी पोजीशन यहाँ पे चार दिखा रहे हैं। तो इस लिस्ट के अंदर ये चौथे नंबर पे आप काउंट कर सकते हैं। इसी प्रकार से हमने साइंटिस्ट इसको हमने कॉपी पेस्ट किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं साइंटिस्ट जो इसकी पोजीशन यहाँ पे दिखा रहा है, वो यहाँ पे तीन है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने इसको डिलीट किया, हमने यहाँ पे डॉक्टर, हमें डॉक्टर की पोजीशन फाइंड करना है, हमने सिर्फ़ डॉक्टर यहाँ पे टाइप किया तो यहाँ पर आप वैल्यू देख सकते हैं दो। तो मैच फॉर्मूले की मदद से आप किसी भी लिस्ट में से आप उसकी पोजीशन को फाइंड कर सकते हैं। एक और तरीके से हम मैच फॉर्मूला का उपयोग इंडेक्स फॉर्मूले के साथ में सीखते हैं कि इसको हम दूसरे तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हैं। हमारे पास पहले से ही डेटा हमने यहाँ पे टाइप किया है। अगर आप चाहते हैं तो इस डेटा को आप टाइप कर सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे आपको जैसे कि जानते हैं मैच की मदद से हम किसी भी पोजीशन या जो भी सेल है उसकी पोजीशन को हम जान सकते हैं कि उस सेल वो कितने नंबर पे है, उसकी पोजीशन क्या है। अगर आप इसको इंडेक्स के साथ में करना चाहते हैं, मान लीजिए आपको पास ये डेटा है, आपके पास नेम और मंथ है और आपको वैल्यू काउंट करना है कि इस नेम में या इस मंथ पे उसकी वैल्यू क्या है। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे तीन, एक, हमने यहाँ पे नेम, मंथ और वैल्यू टाइप किया। हमने जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, नेम के आगे हमने कोई भी एक नेम ए मंथ हम इनमें से कोई सा भी जैन फेब मार्च हमने यहाँ पे जैन ये हमने टाइप किया। हमें वैल्यू काउंट करना है कि जो ए नाम का बंदा है उसकी जैन जैन मंथ के अंदर उसकी वैल्यू कितनी थी, या जो भी सेल है या जो भी रिजल्ट है वो कितना था। जैसे आप डायरेक्टली यहाँ पे देख सकते हैं ए जैन यहाँ पे 67 है, तो आप इसे देख के कर सकते हैं। लेकिन अगर बाकी के निकालना हो तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, तो इसके लिए हम सबसे पहले इंडेक्स इक्वल टू इंडेक्स हमने यहाँ पे टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। जो ये वैल्यू है, जो ये रेफरेंस है, पहले से हम पूरे रेफरेंस को सिलेक्ट कर लेंगे, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर यहाँ पे सेमी कॉलम, अब हम यहाँ पे मैच फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। हमने मैच M A T C match यहाँ पे टाइप किया। मैच जैसे कि आपको पता है कि हम किसी की भी पोजीशन को फाइंड कर सकते हैं। जब हम किसी की पोजीशन को फाइंड कर लेंगे, हमें किसे मैच कराना है, किसकी वैल्यू हमें ए की वैल्यू हमें यहाँ पे कर रहे हैं, तो हमने ए वैल्यू को सिलेक्ट किया। फिर लुकअप एरे जो है हमारा, किसके अंदर से हमें सर्च करना है ए वैल्यू को, जो नेम वाला ऑप्शन है जो ए बी सी डी है, हमने उसको सेलेक्ट कर लिया। फिर हमने यहाँ पे सेमी कॉलम लगाया, जीरो जीरो, जैसे आपको पता है कि हमें एग्जैक्ट मैच चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पे जीरो, फिर से सेमी कॉलम, एक बार फिर से हमें मैच फॉर्मूला करेंगे। यहाँ पे हमने M A T C match type किया, ब्रैकेट को स्टार्ट। अब हमें जैन जो मंथ है, मंथ नेम को हमें मैच कराना है, उसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है, तो हमने जैन को सेलेक्ट किया। किसके अंदर से करना है, जो पहली रो है, जो मंथ वाले उस रो को हमने जो हमारा लुकअप एरे है उसको सेलेक्ट किया, सेमी कॉलम और जीरो, ब्रैकेट को क्लोज किया, एंटर बटन दबाया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वैल्यू है वो 67 यहाँ पे आ गया। जब आप इनमें से नेम या मंथ को चेंज करेंगे तो यहाँ पे जो ऑटोमेटिक वैल्यू है वो यहाँ पे चेंज होता जाएगा। आप देख सकते हैं हमने बी टाइप किया तो बी के अंदर जो जैन की वैल्यू है वो कितनी है वो यहाँ पे आ गया। इसी प्रकार से हमने डी टाइप किया, डी के अंदर जैन के अंदर कितनी वैल्यू है वो यहाँ 54 दिखा रहे हैं। आप चाहें तो मंथ चेंज कर सकते हैं। हमने यहाँ पे मंथ चेंज किया, मार्च लिखा, तो देख सकते हैं डी का वैल्यू जो मार्च के अंदर है वो कितना था, 90, यहाँ पे आ गया। तो इस प्रकार से इंडेक्स उसकी वैल्यू को फाइंड कर रहा है और मैच क्या कर रहा है यहाँ पे, उसकी पोजीशन को बता रहा है कि उसकी कौन सी पोजीशन है और इंडेक्स उस पोजीशन की वैल्यू यहाँ पे बता रहा है। तो आप चाहें तो इंडेक्स फॉर्मूला के साथ मैच का उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अब आप सभी अपने फाइल को सेव करें और कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने व्यू, इंसर्ट और फॉर्मेट मेन्यू के बचे हुए ऑप्शंस के बारे में सीखा, जैसे कि navigator, names, comments, conditional formatting, alignment, arrange और इसके साथ आप फॉर्मूलाओं को सीखा जैसे कि count if, large, average if, match इत्यादि फॉर्मूलों के बारे में सीखा।